Hello guys, Sui Dhaga sisters में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को plazo cutting बताने वाली हूँ जो कि पेपर पर है। आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है और गला भी थोड़ा बैठा हुआ है, तो होप आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है थोड़ा समझने में, क्योंकि मैं ज़्यादा तेज़ नहीं बोल सकती। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज plazo cutting बताऊंगी पेपर पर, तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर पेपर को जोड़कर बड़ा कर लिया है जिसमें आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो, और इसको मैंने दो लेयर्स में रख लिया है। ये देखिए इस तरह से दो लेयर्स लगा दी है। अब उसके बाद हम लोगों को इसको फोर लेयर्स में करना है। कपड़े को सबसे पहले लंबाई में रखेंगे और इसको चौड़ाई में इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो अभी मैंने इसको फोल्ड कर दिया है चार लेयर्स में।
के बाद हमको बता दो एक मिनट।
तो अब हम लोगों को सबसे पहले जो हमारा ऊपर का हिस्सा है यहाँ से हम लोगों को दो इंच लेना होगा। तो दो इंच का हम लोग यहाँ पर निशान लगा देंगे इस तरह से। ये हम लोगों को ऊपर से ही लेना होता है। ये हमारी, इसमें हम लोग इलास्टिक लगाकर मोड़ते हैं इस तरह से। ये हम लोग को मोड़ना होगा। तो जब मैं आप लोगों को कपड़े पर बताऊंगी तो आप लोग को अच्छे से समझ आएगा। अभी मैं आप लोग को पेपर पर बता रही हूँ तो हो सकता है कोई कन्फ्यूजन रह जाए तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो अब हमने जो दो इंच का निशान लगाया है यहाँ से हम लोगों को लेंथ नापनी है। तो लेंथ आपको जितनी भी रखनी है आप उतनी लेंथ रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं थर्टी सिक्स लेंथ रख रही हूँ। तो जितनी भी आप लेंथ रखेंगे उसमें आपको तीन इंच एक्स्ट्रा मार्क करना होगा। वो हम लोग मोरी जो हमारी होगी वो मोड़ने के लिए। तो यहाँ पर तीन इंच का निशान लगा दिया, थर्टी नाइन हो गया है। अब इन सभी लाइनों को हम लोग स्ट्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लाइंस तीनों स्ट्रेट कर ली है। अब उसके बाद हम लोगों को हिप का मेजर लगाना है। तो हिप के लिए जो भी आपका हिप का मेजरमेंट है आपको उसमें चार इंच एक्स्ट्रा ऐड करना होगा। जितना भी हिप होता है उसका हाफ करते हैं, वन फोर्थ करते हैं, फिर उसमें चार इंच एक्स्ट्रा करते हैं। तो यहाँ पर मैंने हिप की मेजरमेंट है थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स का अगर हम लोग एक चौथाई करेंगे तो आएगा नौ, यानी कि नाइन, और नाइन में हम लोगों को चार इंच एक्स्ट्रा ऐड करना होगा तो आएगा थर्टीन। तो थर्टीन का हम लोग यहाँ पर मार्क करेंगे। अगर चालीस हिप है तो चालीस का वन फोर्थ होता है दस, और दस में भी हम लोगों को चार इंच ऐड करना है यानी कि चौदह। और अगर आप उससे कम लेना चाहते हैं तो जितना भी आपका हिप है उसका वन फोर्थ करके आपको लगाना होगा वन फोर्थ।
चार इंच एक्स्ट्रा करके। तो अभी यहाँ पर मैंने ये मार्क कर दिया है चार इंच पर। अभी ये हो गया हमारा टोटल थर्टीन इंच। अब हम लोगों को ये थर्टीन इंच का जो हमने निशान लगाया है, यहाँ से हम लोगों को पूरा ऊपर से हम लोगों को सत्रह इंच का आसन लगाना है। याद रहे जो हमारा थाइज का निशान है वो भी हमारा इतना ही होना चाहिए, क्योंकि प्लाजो हमारा लूज ही होता है, फिटिंग नहीं होता है, इसलिए थाइज का कोई भी हम लोगों को निशान नहीं लगाना होता। तो यहाँ पर सत्रह इंच का मैंने निशान लगा दिया है। ये सत्रह का निशान लगाने के बाद एक बात मैं और एक बताना चाहती हूँ कि कभी-कभार ऐसा होता है कि कपड़ा काफ़ी कम होता है, तो आप लोगों को ऊपर की बेल्ट अलग से चार इंच ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग, पर उसके लिए आपको आसन जो है, जैसे मैंने अभी सत्रह लगाया हुआ है क्योंकि मैं बेल्ट भी मेजर करके बता रही हूँ, तो हमें वहाँ पर पंद्रह इंच का निशान लगाना होगा आसन का। अगर आप बेल्ट अलग से लगा रहे हैं तो, अगर अलग से नहीं लगा रहे हैं, इसी में अगर बेल्ट बना रहे हैं जैसे मैंने बताया हुआ है, तो आपको सत्रह इंच ही लगाना होगा। तो अब हम लोग आसन का निशान लगाने के बाद लाइन को स्ट्रेट कर देंगे। तो ये लाइन को स्ट्रेट कर दिया है। अब आपको जितना भी घेर देना है प्लाजो में, आप जितना भी मोरी रखना चाहते हैं उतनी आप रख सकते हैं। मोस्टली दस से बारह तक रखी जाती है, या फिर आप जितनी भी रखना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं घेर लगाने वाली हूँ चौदह इंच का, तो फोर्टीन का निशान हम लोग लगा देंगे। अब फोर्टीन के निशान के बाद एक इंच हमें एक्स्ट्रा भी लेना है तो वो लगा देंगे। तो टोटल हमारा ये फिफ्टीन इंच का हो गया। अब इन लाइनों को हम लोग स्ट्रेट कर देंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कितना भी घेर रखना चाहती हैं, जितना भी आपको घेर रखना है आप उतना ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं और ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो ये देखिए घेर के हमारा निशान हो गया है। अगर आप कम घेर रखते तो ये जो जिस तरह से ये बाहर की तरफ निशान जा रहा है तो आपका अंदर की तरफ जाता, कोई वो नहीं है, आप कम भी रख सकते हैं और ज़्यादा भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो अभी हम लोग इसको कट कर लेंगे, सारे निशान लग गए हैं। एक चीज़ मैं आप लोगों को और बताना चाहती हूँ कि ये जो प्लाजो है ये मैंने मियानी वाला आप लोगों को बताया हुआ है। अगर आप बिना मियानी वाला बनाना चाहते हैं जिसमें आपको मियानी नहीं लगानी है, तो आपको क्या करना होगा कि ये जो हमारी आसन की लाइन गई हुई है इसी से इस तरह से कुछ शेप देना होता है। ये गोलाई का शेप आप इस तरह से भी रख सकते हैं कि लाइन को स्ट्रेट करके आपको यहाँ से डेढ़ इंच तक ऊपर लेना होगा और गोलाई करनी होगी। जैसे मैं आप लोगों को ड्रॉ करके दिखाती हूँ एक बार और।
ये वाली लाइन को जहाँ पर आपका आसन होता है सत्रह इंच का, इसको आपको स्ट्रेट करना होता है और यह इसी कोने से आपको डेढ़ इंच लेना होता है ऊपर की तरफ और यहाँ से आते हुए आपको गोलाई करनी होती है। ये गोलाई जैसे हम लोग आर्म होल में करते हैं सेम उसी तरह से करते हैं, तो इसमें हमें मियानी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये बिना मियानी का डिज़ाइन है। पर अगर आपको मियानी लगानी है तो आप सीधा सीधा जैसे मैंने अभी पहले बताया था वैसे ही कट कर सकते हैं। तो ये प्लाजो की cutting हो चुकी है और इसमें हम लोगों को मियानी भी कट कर लेना है और जो हमारा सत्रह इंच का निशान मैंने लगाया हुआ था इसको हम लोगों को यहाँ पर एक कट लगा देना है, जिसमें हम लोग को याद रहे यहीं पर हमें मियानी ज्वाइन करनी है। तो अभी मैं मियानी कट करके आप लोगों को दिखा तो ये यहाँ पर मैंने मियानी कट कर दी है। मियानी कट करना मैंने बहुत बार वीडियोस में बताया है, इसलिए मैंने इसकी वीडियो नहीं बनाई। तो अभी हमारी plazo cutting रेडी है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें गाइज़, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ, इसलिए मुझे आप लोगों का सपोर्ट भी चाहिए। और गाइज़ मेरा एक दूसरा चैनल भी है Cook with shaheen, आप चाहें तो वो भी एक बार देखिए, बहुत इजी रेसिपीज़ होती हैं और उसको भी सब्सक्राइब ज़रूर करिए। इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी जिसमें मैं आप लोगों को प्लाजो कपड़े पर काटना बताऊंगी। तब तक के लिए बाय बाय।